Hello friends, welcome back to my YouTube channel Unstoppable Education. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप मूवीज़ के सबटाइटल का यूज़ करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हो। सो फ्रेंड, एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है इंग्लिश सीखने का। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये बोल रहा है कि क्या तुम्हें पता है अगर हम पकड़े गए तो क्या होगा। इस इंग्लिश में बोलेंगे do you know what will happen if we get caught. Do you know what will happen if we get caught. क्या तुम्हें पता है अगर हम पकड़े गए तो क्या होगा। Do you know what will happen if we get caught. अगर तुम नहीं आना चाहते तो मत आओ। If you don't want to come then don't come. If you don't want to come then don't come. अगर तुम नहीं आना चाहते तो मत आओ। If you don't want to come then don't come. मैं ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करूँगी। I won't wait and much longer. I won't wait much longer यानी मैं ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करूँगी। I won't wait much longer. मैं तुम्हें बता नहीं सकती मैं इन सबको लेकर कितनी दुखी हूँ। तो इस इंग्लिश में बोलेंगे I can't tell you how sad I am about all this. I can't tell you how sad I am about all this. मैं तुम्हें बता नहीं सकती मैं इन सबको लेकर कितनी दुखी हूँ। I can't tell you how sad I am about all this. तुम्हें कॉन्ग के बारे में चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं। You don't need to be worried about Kong. You don't need to be worried about Kong यानी तुम्हें कॉन्ग के बारे में चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं। You don't need to be worried about Kong. मुझे यकीन है वो अपना ख्याल रख सकता है। I am sure he can take care of himself. I am sure he can take care of himself. मुझे यकीन है वो अपना ख्याल रख सकता है। I am sure he can take care of himself. जब तुम हंसती हो तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये लड़की कह रही है एक छोटी सी बच्ची से कि बहुत अच्छा लगता है जब तुम हंसती हो। तो इस इंग्लिश में बोलेंगे it feels so good. It feels so good यानी बहुत अच्छा लगता है। It feels so good when you smile जब तुम हंसती हो। It feels so good when you smile जब तुम हंसती हो तो बहुत अच्छा लगता है। It feels so good when you smile. ये मुस्कान आपके चेहरे पर सूट करती है। This smile suits your face. This smile suits your face यानी ये मुस्कान, ये हंसी आपके चेहरे पर सूट करती है, जचती है। This smile suits your face. तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने से घर आ गया तो ये कह रही है you shouldn't be here. तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए। You shouldn't be here यानी तुम्हें यहाँ नहीं होना चाहिए। अगर मेरे माँ बाप ने तुम्हें यहाँ देख लिया तो if my parents, if my parents see you here, if my parents see you here अगर मेरे माँ बाप ने तुम्हें यहाँ देख लिया they will kill both of us right now. वे हम दोनों को अभी कभी मार देंगे। They will kill both of us right now यानी वे हम दोनों को अभी कभी मार देंगे। सो फ्रेंड, यहाँ यू की जगह अस आएगा। तुम अभी किससे बात कर रही थी? Who was that you are talking to just now. Who was that you are talking to just now. तुम अभी किससे बात कर रही थी? Who was that you are talking to just now. आगे होगा फ्रेंड, यहाँ पर ये कह रही है उसे अभी कुछ बताने का कोई फ़ायदा नहीं। It's no use telling him anything now. It's no use telling him anything now, यानी उसे अभी कुछ बताने का कोई फ़ायदा नहीं। It's no use telling him anything now. अगर तुम उसे बताते भी हो तो उसे तुम पर यकीन नहीं आएगा। Even if you tell him he won't believe you. Even if you tell him he won't believe you. अगर तुम उसे बताते भी हो तो उसे तुम पर यकीन नहीं आएगा। सो फ्रेंड, यहाँ पर ये कह रही है कि उसे अभी कुछ बताने का कोई फ़ायदा नहीं। It's no use telling him anything now. It's no use telling him anything now. Even if you tell him he won't believe you. यहाँ तक कि अगर तुम उसे बताओगे भी तो उसे तुम पर यकीन नहीं आएगा। सो फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो फ्रेंड, अगर आप इसी तरीके से इंग्लिश सीखना चाहते हो और इसी तरीके से प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि हम इस तरह की वीडियो रेगुलर अपलोड करते हैं। सो फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। And thank you so much for watching this video friends.